नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चमत्कारी पत्तियों के बारे में बताऊंगा जो आपको मौत के मुंह से भी निकाल सकती हैं। दोस्तों ये पत्तियां दुनिया की सबसे चमत्कारी पत्तियां हैं और यदि मैं बोलूं कि लाखों रोगों की ये सिर्फ एक दवा है जो आपको मौत के मुंह से भी बचा सकती है, आपके पूरे शरीर को स्वस्थ बना सकती है। और दोस्तों ये बात सिर्फ कहने की नहीं है, ये बात सच है। यदि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप भी समझ जाएंगे कि ये पत्तियां आपके शरीर के लिए कितनी चमत्कारी हैं, कैसे ये आपके शरीर की हर बीमारी का इलाज कर सकती हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन में आ जाए। तो चलिए जानते हैं इन पत्तियों के बारे में। दोस्तों सबसे पहले यदि मैं आप सबसे पूछूं, यदि हम स्वस्थ रहना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी क्या है? तो दोस्तों उसके लिए जो जरूरी है, आप सबका भी जवाब यही होगा, उसके लिए जरूरी है हमारा सही से खान पान होना। पर मैं ये बोलूँगा कि खान पान होना ही जरूरी नहीं है, बल्कि उस खान पान का पचना भी बेहद अधिक जरूरी है। और दोस्तों ये खाना पचता कहाँ है? ये खाना हमारी छोटी आंत और बड़ी आंत में पचता है। बड़ी आंत में दोस्तों पानी पचता है, पानी को अवशोषित करती है, और छोटी आंत उसमें से मिनरल, विटामिन और दूसरे जो हमारे शरीर के लिए फायदेमंद गुण होते हैं उनको अवशोषित करने का काम करती हैं। तो यदि आपके शरीर को स्वस्थ रहना है तो आपके शरीर के पाचन का सही होना जरूरी है, आपके शरीर की छोटी आंत और बड़ी आंत का सही होना जरूरी है, क्योंकि यदि आपकी आंतें सही नहीं होंगी तो इससे हमें दिल के रोग लग जाएंगे, दिल की बीमारियां लग जाएंगी, मस्तिष्क के रोग लग जाएंगे, हमारा इम्यून सिस्टम खराब हो जाएगा, हमारी त्वचा पे झुर्रियां आ जाएंगी, हमारा वजन बढ़ जाएगा, शरीर के जो हार्मोन है वो इम्बैलेंस हो जाएंगे। इन छोटी आंत और बड़ी आंत के सही से काम ना करने के कारण जो हम खाएंगे उसके विटामिन और मिनरल हमारे शरीर में अवशोषित नहीं होंगे और वो खाना ऐसे ही हमारी लैट्रिन के द्वारा बाहर निकल जाएगा, हमें कुछ मिलेगा नहीं। चाहे आप सेब खाइए, संतरा खाइए, काजू खाइए, बादाम खाइए, इन दोनों का सही होना बेहद अधिक जरूरी है, क्योंकि हमारे शरीर की मौत यहीं से शुरू होती है। और आज जो मैं पत्तियां आपको बताऊंगा वो इन छोटी आंत और बड़ी आंत को बिल्कुल सही कर देंगी, क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट बेहद अधिक मात्रा में होते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपकी छोटी आंत और बड़ी आंत को सही करती हैं। इसके अलावा भी इन पत्तियों में बेहद सारे गुण हैं और ये पत्तियां भी आपको सिर्फ दस रुपए में मिल सकती हैं, यानी आपके लाखों बीमारियों का और लाखों रोगों की सिर्फ एक दवा, वो भी दस रुपए की पत्तियां। और दोस्तों आज की वीडियो में हम जिन पत्तियों की बात कर रहे हैं वो पत्तियां हैं sage की पत्तियां। ये आपको किसी भी पंसारी से मिल जाएंगी या आपके बगीचे में भी खड़ी होंगी। आप ध्यान से देखिए दोस्तों, इन sage की पत्तियों को तेज पत्ते के नाम से भी जाना जाता है। तेज पत्ते की पर तेज पत्ता और sage दोनों अलग-अलग होते हैं, ये मैं आपको बता दूं। दोस्तों sage की पत्तियां आपके दिमाग को सही करती हैं। ये आपके दिमाग के लिए एक हर्बल दवाई की तरह काम करती हैं। ये आपके दिमाग को दूसरे विकारों से बचाती हैं। भूलने की जो बीमारी होती है, अल्जाइमर जिसको हम बोलते हैं, उसको दूर करती हैं। दोस्तों ये sage की पत्तियां में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो cholesterol को कंट्रोल करने में बेहद अधिक फायदेमंद है। ये आपके लिपिड प्रोफाइल में सुधार करती हैं। एलडीएल यानी खराब cholesterol को कम करेंगी, एचडीएल cholesterol को बढ़ाएंगी, जिससे कि आपको दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों इन पत्तियों में एंटीबायोटिक प्रभाव होता है और ये एंटीबायोटिक प्रभाव ही आपके शरीर से बैक्टीरिया को दूर रखता है। इसलिए आपको इन sage के पत्तियों के तेल का प्रयोग भी करना चाहिए। आने वाले समय में हम इनका तेल भी आपको बनाना बताएंगे। दोस्तों ये sage की पत्तियां आपके वजन को भी बड़ी तेजी से घटाती हैं, क्योंकि ये फाइबर का खजाना है और फाइबर आपके मोटापे को कंट्रोल करने के लिए और आपके पाचन को सही करने के लिए बेहद अधिक जरूरी है। दोस्तों इनमें फाइबर होता है जिससे कि आप जो खाते हैं वो धीरे-धीरे पचता है और जब धीरे-धीरे पचेगा तो आपको भूख नहीं लगेगी और आपका वजन कम होगा। और यदि आप फाइबर खाएंगे तो आपका पाचन भी प्रॉपर होगा, क्योंकि आप कम खाएंगे और जब कम खाएंगे तो आपके शरीर को टाइम मिलेगा उसको सही तरीके से पाचन करने का, और वो उसका पाचन करेगा और आपका पाचन भी दुरुस्त होगा, क्योंकि हमारा पाचन अधिक खाने से, तला भुना खाने से ही खराब होता है। दोस्तों ये sage की पत्तियां आपकी त्वचा के लिए भी बेहद अधिक फायदेमंद हैं, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंट गुण फ्री रेडिकल्स को खत्म करके आपकी त्वचा को निखारने का काम करते हैं, आपकी त्वचा से झुर्रियों को हटाने का काम करते हैं। अब दोस्तों आपको ये तो पता लग गया कि आपकी लाखों रोगों की सिर्फ एक दवा है sage की पत्तियां। अब बात आती है कि इसका प्रयोग कैसे करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या चाहिए, आपने क्या करना है, पानी को आग पर रखकर उबालना है और उस पानी को अच्छी तरह से उबालना है और किसी आपने कंटेनर में, कांच के कंटेनर में इन पत्तियों को डाल देना है। थोड़ी सी पत्तियां आप डालिए और ऊपर से उस गर्म पानी को उसमें डालिए और 15 से 20 मिनट तक उस पानी को ढककर रख दीजिए। और दोस्तों आपकी sage की पत्तियों का पानी या sage की पत्तियों की चाय तैयार हो गई। आप उनको अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और इस पानी को गट गट करके पी जाइए। ये आप दिन में 3 से 4 बार सेवन कर सकते हैं। जब भी आप चाय पीते हैं तो आप चाय की जगह इन पत्तियों के पानी का सेवन कीजिए और अपनी बीमारियों को पेशाब के रास्ते अपने शरीर से बाहर निकाल दीजिए। सारे रोगाणुओं को बाहर निकालिए और दोस्तों अपने शरीर को स्वस्थ बना दीजिए, अपनी छोटी आंत और बड़ी आंत को स्वस्थ बना दीजिए। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए और ऐसे ही कुछ नए इंटरेस्टिंग टॉपिक को जानने के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।